अभी मौसम बदल रहा है, तो बदलते मौसम में हर किसी को सर्दी, खासी, जुखाम ये सब अक्सर हो जाता है तो दोस्तों आज मैं आपके लिए ऐसे काढ़े की रेशेपी लेके आई हूँ जो आप सिर्फ एक चुटकी डालेंगे और काढ़ा बनकर त्यार हो जाएगा बिना किसी ताम जाम के, बिना किसी मेहनत के आप काढ़ा बना सकते हैं ये काढ़ा आपकी इमुनटी को मजबूत करेगा, आपकी पाचन के लिए भी सही रहेगी और कई बिमारियों से लड़ने की छहमता इस काढ़े में है तो चलिए जल्दी से काढ़े की रेसेपी देख लेते हैं मैं सभी चीजों की मात्रा टेबल इस्पून से बता रही हूँ आप अपने अमसार इसको ग्राम में या किसी छोटी काटोरी के हिसाब से कम जादा बना सकते हैं तो सबसे पहले एक टेबल स्पून काली मिर्च लेंगे और एक टेबल स्पून लॉंग लेंगे एक टेबल स्पून अजवाइन लेंगे लगबग 3-4 इंच का टुकड़ा सोट का ले लेंगे यानि कि ड्राई जिंजर लेंगे और इसको तोड़ के इसमें रखेंगे यह थोड़ा हार्ड होता है आप चाहें तो किसी भारी चीज़ से तोड़ के रखें या चाकू से कट करके रखें तो थोड़ा सा छोटे टुकड़े में कर लेंगे क्योंकि इसको पीसना है तो चाकू से भी देखें कट जा रहा है कोई-कोई हार्ड होता है तो चाकू से नहीं कटता है तो आप इसको किसी भारी चीज़ से तोड़ सकते है और यहाँ पर 3-4 इंच डालचीनी का टुकड़ा देंगे तो डालचीनी को भी छोटे टुकड़े में तोड़ लेंगे अब एक टेबली स्कून लेंगे मुलेठी तो यह मुलेठी लकड़ी के जैसा होता है तो आप चाहें तो अगर आपको लकड़ी वाला मिल जा रहा है तो उसको ले लीजिए मैं यहाँ पर पतंचली प्रांट का मुलेठी ली हूँ यह दीपे मुलेठी नाम से आता है और 30 रुपीज में 100 ग्राम का पैकेट आता है तो आप चाहें तो इसको ले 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 या तो जो लकड़ी वाला आता है उसको भी ले सकते हैं और 5 छोटे साइस का तेज पत्ता लेंगे इसको भी छोटे टुकड़े में तोड़के इसमें डालेंगे तो अभी हम इसको मिक्सी जार में डालेंगे तो अब इसी में डाल लेंगे एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर सभी चीजों की मात्रा मैंने टेबल स्पून उपर तक भर के फिल ली है अभी हम इसमें कुछ चीजें और डालेंगे लेकिन इसमें नहीं डालेंगे बाद में डालेंगे और मैंने देखिए पहले से ही काड़े का पाउडर बनाकर रखा था तो यह पुरा डिपा भर के था और अभी इतना बच्चा है तो मुझे अपने लिए बनाना था तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी इसकी रेसिपी शेयर कर दें तकि आप लोगों को भी इसे जल्दी काढहा बनाने का मन भी नहीं करता है, नपकर अगर इस तरह से पाउड़ बना रख लेंगे तो यह काढहा बहुत आसानी से है, घर में कोई भी हो, बच्चा, वुदा, बड़ा, कोई भी है, तो ये काढ़ा बना सकता है किसी को कोई भी परिशानी नहीं होगी इसको बनाते समय और ये पाउडर बहुत कम लगता है एक कप काढ़े के लिए सिर्फ एक जुटकी पाउडर डालेंगे और काढ़ा बनकर त्यार हो जाएगा और इसका स्वाद आपके घर में सभी को पसंद आएगा आप इसका ढकन बंद करके बारीक पीस लेंगे तो इस तरह से मैंने इसको बारीक पीस लिया है इसको पीसने से ही इसकी खुश्बू बहुत अच्छी आ रही है तो इसको हम किसी एर टाइट डिबे में रखेंगे जिसका ढखन अच्छी से बंद हो तो मैं इसको पहले एक छोटी से डिबे में भर के रख लूँगी और उसके बाद मैं इससे काढ़ा बना कर भी आपको दिखा रही हूँ अब मैं इसे काढ़ा बना कर आपको दिखा रही हूँ तो एक परतन लेंगे और जितना कप आपको काढ़ा बनाना है उतना कप पानी ले लिजे तो मैं यहाँ पे एक छोटे ग्लास से बना रही हूँ तो मैंने एक ग्लास भर के यह पानी ले लिया है और मैं सिर्फ यहाँ पे एक कप काड़ा बना रही हूँ तो एक चुटकी यह पाउडर लेंगे यह देखे बहुत ज़्यादा भर के चुटकी नहीं लेंगे और बहुत कम चुटकी नहीं लेंगे मीडियम चुटकी लेंगे अब इसमें डाल देंगे 2-3 तुलसी पती और तुलसी पती को हाथ से इस तरह से तोड़ के डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर भी जल्दी से आजाए काड़े में और इसको मीठा करने के लिए मैं यहाँ पे देसी गुड ले रही हूँ तो कोशिश किजिए कि आप भी देसी गुड लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ज़्यादा फायदे मन्द होता है देसी गुड और गुड नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसमें मिश्डी डाल सकते हैं या मिश्डी भी नहीं लेना चाहते हैं शहेड टाल सकते हैं, लेकिन शहेड टालने से एक दिक्कत आती है, कि गरम-गरम पे हम शहेड नहीं टालेंगे, काढ़ाथ हुझा हो जब फिर टालेंगे, तो ठंडा गाढ़ा पीने से उतना ज्यादा फाइदे मन नहीं होता है, गरम गरम पिएंगे तो जादा फाइदा करेगा, कोशिस कीजिए कि देसी गुड ही लीजिए तो जादा अच्छा है, मैंने यहाँ पे एक डेबल इस्पून के लगबग गुड डाला है, गुड आप अपनी पसंद अंसार कम या जादा भी कर सकते हैं, गैस फ्लेम लोटू मीडियम पे करके मैंने इसको चड़ा दिया था, तो इसमें उबाल भी आने लगा है, तो बस इसको मीडियम गैस फ्लेम पे एक मिनट तक उबलने देंगे, बहुत ज़्यादा देर उबालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सभी चीजे इसमें पीसी कर देंगे, और आप इसमें डाल देंगे एक चौथाई टुकड़ा नीबू कर रस, नीबू कर रस आप अपनी पसंद अंसार कम या ज्यादा डाल सकते हैं, ध्यान रखेंगे कि गैस फ्लेम आफ करके तभी नीबू कर रस डालेंगे, क्योंकि उबलते हुए किसी भी चीज में नीबू कर रस नहीं डालना चाहिए, तो अब हम इसको चानेंगे, तो बहुत ही बढ़िया काढ़ा बना है, एक बार आप इसको जरूर बना के पीजिए, आपको पसंद आने के साथ साथ ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद भी होगा, और इसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं पड़ी है, जो हमारे लिए नुकसान दायक हो, या किसी भी चीज की मात्रा इतना ज़्यादा नहीं है, जो नुकसान करें, तो दोस्तों इस तरह से काढ़े के पाउडर से काढ़ा बना कर आप ही पीजिए, और सर्ती जुखाम खासी बुखार को अपने पास मता ने तो अगर आपको यह काढ़े की रेसिपी पसंद आई हो, तो प्लीस लाइक का बटन जरूर तबाएं, और वीडियो को जादा से जादा शेयर करें, थैंक्यू सो मच पर वाचिंग, टेक क्यार बाइ-बाइ